जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, kvs exam interview में आप सभी को एक पैनल के सामने किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और उसे आसानी से कैसे आप सभी क्रैक कर पाएंगे या कर पाएंगी, बहुत आसान रहेगा। मैं इन पूरी बातों को बहुत अच्छे से पांच मिनट के अंदर इस वीडियो में बता देता हूं। देखिएगा, कमरे की बात कर लेते हैं तो एक कमरे में आपको एक पैनल मिलेगा और उस पैनल के सामने कैसे उन चीजों से बचना है, क्या नहीं करना है, क्या आपको करना है। देखिएगा, बिल्कुल शुरू से बताते हैं, क्या-क्या क्वेश्चंस रहेंगे वो भी बताते हैं। कमरे में प्रवेश करना सर्वाधिक महत्व रखता है एक साक्षात्कार में, यानी इंटरव्यू में एक प्रवेश ही ऐसा पॉइंट है जो आपको दर्शाता है कि किस तरीके से आप प्रवेश कर रहे हैं, क्या आपका हाव भाव है। यानी खटखटाएं, अभिवादन करें तथा दरवाजा धीरे से बंद करें। अगर आपको बुलाया जाता है, अगर ऐसी स्थिति वहां पर देखी जाती है कि अगर कमरे में प्रवेश करने की नौबत आती है, दरवाजा बंद है, तो आपको खटखटाना है, आपको अभिवादन करना है, जो भी आप करते हैं, दरवाजे को धीरे से बंद करना है। और फिर क्या करना है, देखिए, आत्मविश्वास से आपको आगे बढ़ना है, यानी आत्मविश्वास से आगे बढ़े, जब तक आपसे कहा ना जाए बैठे नहीं। यह सबसे बड़ा पॉइंट है। बहुत से बच्चे गलती करेंगे, हड़बड़ाहट में गलती करेंगे, आप नहीं करना है। यदि साक्षात्कारकर्ता यानी एक पैनल अपना हाथ आगे बढ़ाता है तो उसे आत्मविश्वास से हाथ, यानी अपना भी हाथ बढ़ाना है, वो भी बढ़ा रहा है, एकदम से ऐसा लगे गर्मजोशी। जिस तरीके से आप यहां पर पीएम को देखते होगे, आप प्रेसिडेंट को देखते होगे, किसी भी पीएम या किसी भी देश के प्रेसिडेंट को देखते होगे, या आपके अंदर खुद इत-, खुद इतना जो है आत्मविश्वास होगा, बहुत गर्मजोशी से हाथ मिलाएं, चाहे आप एक लड़की हो चाहे आप एक लड़का हो, जिससे कतई ना लगे कि हाँ पसीना आ रहा है, जिससे कतई आपको ना लगे, उनको ना लगे कि हाँ बच्चा परेशान है। ये आपकी पहली सीढ़ी होती है। याद रखें, पहला प्रभाव बड़ा महत्वपूर्ण प्रभाव होता है, यानी कहा जाता है first impression is the last impression. जब आप प्रवेश करते हैं तो आपकी चाल, आत्मविश्वास तथा बाह्य आचरण पर निगाह रखी जाती है। दोस्तों, आपको याद रखना, ये पॉइंट इंटरव्यू में बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अहम होते हैं, क्योंकि इसका मतलब ही होता है साक्षात्कार, और वो आपके आचरण का साक्षात्कार लेते हैं, क्योंकि आप तो एग्जाम तो पहले से क्रैक करके आए हैं, वो तो थोड़ी चीजें आपसे पूछेंगे, लेकिन मेन मुद्दा आता है कि आप किस तरीके से वहां पर बिहेव कर रहे हैं। आप जो बिहेव करेंगे, क्या वही बिहेव आपका आने वाले समय में बच्चों के सामने रहेगा एक क्लासरूम में। साक्षात्कारकर्ता की बात करें और आपकी बात करें तो आइए दूसरे पॉइंट पर डिस्कस करेंगे कि प्रत्याशी, प्रत्याशी का मतलब है कि आप, प्रत्याशी का मतलब कोई चुनाव नहीं, प्रत्याशी का मतलब वहां पर आप ही हैं, आप ही प्रत्याशी के रूप में जा रहे हैं। यानी स्टूडेंट के हाव भाव को भी ध्यानपूर्वक देखा जाता है। ठीक ढंग से बैठें और थोड़ा झुकें, क्योंकि यह आपकी रुचि एवं ध्यान को दर्शाता है, आपके पाश्चर को, पाश्चर नहीं आपको खराब करना है अपना, तो थोड़ा सा झुकें जिससे वो लगे, मतलब थोड़ा का मतलब नहीं ऐसे आप झुक जाएं कि लगता है कि उसके शरीर में कोई समस्या है।
ऐसा तब प्रतीत होता है जब बच्चे उनको लगता है, एक पैनल को लगता है कि हाँ ये रुचि ले रहा है, हमें इग्नोर नहीं कर रहा, इग्नोर कतई नहीं करना है। हमेशा याद रखना है कि आँखों को उनकी आँखों से मिला लेना है, कॉन्टैक्ट बहुत जरूरी है दोस्तों। इधर उधर देखने से आपके मार्क्स बहुत डाउन होंगे और आप इंटरव्यू से बाहर होंगे या होंगी। पेन, कागज, चश्मा तथा मेज पर रखी वस्तुओं जैसे कि पेपर, आ, पेपर कट को व्यर्थ में ना छेड़ें। अधीरता, ऐंठन, खुजलाना आदि आत्मविश्वास एवं एकाग्रता की कमी को दर्शाता है। आप खुजला रहे हैं, आपको पसीना आ रहा है, आने दीजिए, कब तक आएगा। खुजली हो रही है, नहीं करेंगे, ठीक है ना। कोई भी चीज आप ऐसे नहीं देखेंगे कि उस, उस पूरे कमरे में जो बहुत यूनिक चीज लग रही हो आपको नहीं देखनी है जब वो आपसे सवाल कर रहे हों। याद रखिएगा, आपका केवल दिमाग, टेंशन केवल वहाँ पर होनी चाहिए, पैनल पर होनी चाहिए, न कि पैनल की मेज पर क्या है, न कि आसपास क्या है, कितनी सफाई है, कितनी गंदगी है, वो भी नहीं। क्लियर है? बहुत सी चीजें रखी जाएँगी जो आपको यहाँ पर एकाग्रता को भटकाने के लिए की जाएँगी। वहाँ पर एक पैनल की बात करते हैं तो दोस्तों वहाँ पर तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से आप उत्तर दें। उत्तर देते समय नीचे दी गई निम्न बातों पर ध्यान देना है। क्या ध्यान देना है? सुनो सोचो, पहला पॉइंट है, दस पॉइंट बताऊँगा। सुनो सोचो और फिर बोलो। अगर जवाब आया है तो हड़बड़ाना नहीं है, एकदम से आप परेशान होने की बजाय आप सुनिए, सोचिए। अगर जवाब नहीं आ रहा है, हो सकता है उस बीच में आप अपने दिमाग को चलाएँ, सर मुझे पानी लेना है, क्या मैं पानी ले सकता हूँ या ले सकती हूँ, तो वहीं आपके पास में पानी या बॉटल होगी। क्लियर है? ले लीजिए, फिर उसका सुनिए, सोचिए और उसको जवाब दीजिए। उत्तर देने में जल्दी ना करें, थोड़ा समय लेना है, ज्यादा समय आपको भी नहीं लेना है, इतना भी समय नहीं लेना है कि आपका इंतजार करते रहें, दूसरे परीक्षार्थी छूट जाएँ। यदि आपने प्रश्न को नहीं सुना है अथवा उसे समझ नहीं पाए हैं तो दोहराने के लिए कहें, अंदाजा लगाकर गलत उत्तर नहीं दें। याद रखिएगा, दोहराने के लिए आप कह सकते हैं, आपका पूरा हक है। श्रीमान महोदय या महोदया, प्रश्न को दोहराने की कृपा करें, सॉरी मैंने नहीं सुन पाया है, ठीक है ना। यदि आपको उत्तर नहीं आता है तो स्पष्ट रूप से बता दें कि आपको आता नहीं है, आपको घुमाना नहीं है दोस्तों। यदि आपने कोई गलती की है तो उसे स्वीकार कर लें, आपको घुमाना नहीं है, आपको बहस नहीं करना। स्पष्ट रूप से सॉरी सर, थोड़ा वाकिफ नहीं हूँ इससे, इसके बारे में मुझे जितना पता है मैं आप, आपको बताता हूँ, दो लाइन जो आपको पता है वो बता दीजिए। ईमानदारी होनी चाहिए इंटरव्यू में, ठीक है ना। यदि आपने कोई गलती की है तो उसे स्वीकार कर लें, एक्सेप्ट करें। आपका उत्तर संक्षिप्त एवं स्पष्ट होना चाहिए, जो दिल को टच करे और वाकई में जो उस क्वेश्चंस का आंसर हो, उस क्वेश्चंस को पूरा करता हो। साक्षात्कार में अधिक बोलने वाले व्यक्ति को कोई पसंद नहीं करता, इसलिए बहुत कम बोलें, बहस कतई नहीं करना है, बहस से बिल्कुल आप बाहर होंगे, ठीक है ना। क्योंकि फर्स्ट इंप्रेशन आपका लास्ट इंप्रेशन होता है। आप उसके बाद आपने उसको अच्छा बना लिया, लेकिन इंटरव्यू का जब समय आया तो उसने क्या कर दिया, बिल्कुल एकदम से खराब कर दिया। तो बोलना बहुत कम है, जितना आपको बोलना है उसका, उसको नाप तोल कर बोलना है।
पैनल की बात करें, आपकी बात करें तो झूठ ना बोलें, आपके जवाब में ईमानदारी होनी चाहिए। पैनल जब आपसे पूछ रहा हो तो बीच में टोके नहीं तथा आंखें से आंख मिलाए रखें। आंखों से आंख जो है मिलाना ही एक बहुत बड़ी एक ऐसी ट्रिक है जो एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है, यानी इंटरव्यू के एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है। पैनल को बहुत अच्छे से वहां पर आप कंट्रोल कर सकते हो। गुस्सा ना करें और नहीं धैर्य खोएं। अगर आपसे कोई भी चीज ऐसी गुस्से वाली पूछी जाए या डांटा जाए तो वहां पर आप मुस्कुरा के उसको टाल दें, भले ही प्रश्नों से आपके सम्मान को चोट पहुंच रही है। याद रहे, ऐसे प्रश्न आपके धैर्य एवं भावनाओं की जांच के लिए पूछे जा सकते हैं। ये याद रखना है कि वहां पर आपको यह नहीं सोचना है कि हम अपने सम्मान को कैसे खो दें, ऐसा नहीं करना है। आपके सम्मान को इसलिए परखा जाता है कि वहां पर आपका धैर्य क्या है। हो सकता है आग-, आगे आने वाले टास्क में आपको इन चीजों को मिले, यानी आप बच्चों को जब पढ़ाएंगे kvs में आपकी एंट्री होगी तो वहां पर तो धैर्य नहीं टूटना है ना, इसलिए यहां धैर्य जांचना बहुत जरूरी है। मेरा मतलब है कि ठीक है, ओके जैसे शब्दों से बचना है। उन्होंने कुछ बोला, आपने कह दिया मतलब ठीक है, ओके, ये शब्द बहुत निगेटिव है। प्रश्नों का उत्तर देते समय उत्साह, हिम्मत एवं ऊर्जा का प्रदर्शन करें। इससे आभास होता है कि आपकी पद में वास्तविक रुचि है जिसके लिए आप इंटरव्यू देने आए हैं, साक्षात्कार देने आए हैं। प्रश्न तभी पूछें यदि आपसे ऐसा करने के लिए कहा गया है। प्रश्न तभी पूछें, अगर आपको पूछना है तो तभी पूछें जब आपसे कहा जाए। बिन फालतू में वो चीजें कतई डिस्कस ना करें जिनका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ये आपके लिए खतरनाक साबित होंगी। पूरे साक्षात्कार के दौरान, पूरे इंटरव्यू के दौरान शिष्टता को बनाए रखें। धन्यवाद, माफ कीजिए, जी ठीक है जैसे शब्दों का उचित अवसरों पर प्रयोग कीजिए। क्या है ये आपकी शिष्टता को दर्शाता है। सामान्य रहे, किसी की नकल ना करें, किसी की नकल नहीं करनी है। जो आप हैं वो सर्वश्रेष्ठ हैं, जो आपके अंदर है वो रियल होना चाहिए, बनावटी नहीं होना चाहिए, नेचुरल होना चाहिए, प्राकृतिक होना चाहिए दोस्तों। क्लियर है? साक्षात्कार की समाप्ति पर साक्षात्कारकर्ता का मुस्कुराहट के साथ धन्यवाद करें। आप किस प्रकार मेज से अपना सामान उठाते हैं, कैसे उठाते हैं तथा कमरे से बाहर आते हैं, इन सब बातों पर निगाह रखी जाती है। इन चेष्टाओं में आत्मविश्वास झलकना चाहिए दोस्तों कि किस तरीके से आप अंदर आए थे, किस तरीके से आप बाहर जाते हैं, किस तरीके से आपने गेट खोला था, बंद किया था, अब फिर खोल रहे हैं, फिर बंद कर रहे हैं, ये आपके चाल हाव भाव को दर्शाता है। ये मैं वीडियो आपको वो दे रहा हूं ना दोस्तों, यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी आपको। हजारों रुपए देकर एक साथ इंटरव्यू के कोर्स कराए जा रहे हैं, मैं आपको वो दे रहा हूं जो आपके हम बिहेवियर को चेंज करेंगे। आपको क्या लगता है ये क्या इससे कुछ नहीं होगा? ये आपने वीडियो देख ली तो मतलब आप ये समझेंगे या समझेंगी कि अरे सर वो मिल गया जो कहीं नहीं था, वो मिल गया तो कहीं नहीं था। आप बताइए इस वीडियो के बाद आपके अंदर कितना बदलाव आएगा। हमें ये कतई बिल्कुल पसंद नहीं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें या वीडियो को लाइक करें, हमें ये पसंद है कि आपका सिलेक्शन हो रहा है। तो हम सिलेक्शन और सब्सक्रिप्शंस पर बहुत पैनी नजर रखते हैं। हमारे लिए सब्सक्राइब नहीं जरूरी, सब्सक्रिप्शन नहीं जरूरी है, बल्कि सिलेक्शन जरूरी है।
आपकी चाल विश्वास से पूर्ण होनी चाहिए। साक्षात्कारकर्ता को सामने रखकर दरवाजा खोल तथा कक्ष छोड़ने पर दरवाजा बंद करें, ये बात आपको याद रखनी है। परिसर छोड़ने से पहले स्वागतकर्ता अथवा पैनल को नमस्ते करना ना भूलें दोस्तों। ये आपके लिए इस पूरे वीडियो का एक सार था, जिससे आपने ये देखा होगा कि किस तरीके से एक इंटरव्यू में आपको करना है, कैसे जवाब देना है, कैसे धैर्य खोना नहीं है, किस तरीके से आत्मविश्वास आपके अंदर होना चाहिए, प्रश्न नहीं सुना है तो क्या उत्तर देना है तो कैसे देना है, पैनल के सामने किस तरीके से आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या रहना है आपका, क्या आचरण होना चाहिए, कैसे हाथ मिलाना है, क्या नहीं है, मैंने क्या नहीं इस वीडियो में बताया। आपका इंटरव्यू तो ऐसे ही क्रैक हो जाएगा, चिंता किस बात की। GURUJI WORLDEXAMSTUDY में आने के लिए आपका धन्यवाद। ये वीडियो पांच मित्रों में बस इतना कर देना, शेयर जरूर कर देना। यदि आप सिलेक्शन के दावेदारी पक्की कर रहे हैं या पक्की कर रहे हैं तो आपकी दावेदारी पक्की नहीं बल्कि हो गई है। जय हिंद, वंदे मातरम। इंटरव्यू के लिए हमने प्लेलिस्ट बना दी है। Love you guys, thanks for watching video GURUJI WORLDEXAMSTUDY। Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ईमानदारी से सिलेक्शन के लिए। इंकलाब जिंदाबाद।